देखिए काफी बच्चों का क्या कहना है सर डेट शीट बदल गई है। तो जो सेमेस्टर वन वाले बच्चे हैं, देखो थ्री वाले बच्चे तो इधर उधर से ढूंढ ढांड के पता कर लेते हैं, लेकिन वन वाले बच्चों को पता ही नहीं है कि क्या डेट शीट है नहीं है। पहले आपका अकाउंट्स का पेपर किसी और डेट पे था, अब किसी और डेट पे है। sol, एनसी वेब, बड़े सारे डेट शीट होते हैं तो उसमें ढूँढने में काफी दिक्कत होती है। तो सबसे पहले डेट शीट के लिए आपने जाना कहाँ है सर? आपको du एग्जाम पे जाना है। अगर गूगल पे सर्च करोगे आप, दैट इज आप करोगे गूगल पे सर्च, आ जाओ भाई, आ गया du, du एग्जाम, ठीक है। सबसे पहली साइड आ जाएगी du एग्जाम का, इसके ऊपर सर्च करना है। अब साइड में आओगे तो आपको डेट शीट दिखेगा, ठीक है। अब डेट शीट में देखो क्या लिखा है, फाइनल अपडेट डेट शीट। तो इस सेक्शन के अंदर जो आपके दिखेंगे उसमें वही पेपर लिखा है जो डेट शीट बदला है, और जो डेट शीट नहीं बदला, जैसे फॉर एग्जांपल पहले भी आपका फाइनल डेट शीट दिसंबर का सीबीएसएस एग्जाम का और एनईपी का पहले से अलग से इशू किया गया था, तो जो पहले इशू किया गया था वो तो पुराना था। अब इसके अंदर अगर मैं सपोज ऑनर्स में तो एफए का बदला नहीं है, प्रोग्राम और sol की बात करें तो एफए का डेट शीट बदल चुका है। देखेंगे आप तो जो फाइनेंशियल अकाउंट का एग्जाम है वो कब चला गया है, 9 जनवरी को। और पहले कब था आपका एग्जाम? अगर मैं नॉन कॉलेज की बात करूं, यहाँ क्लियरली मेंशन है किस किस के लिए एप्लीकेबल होगा, sol के लिए, नॉन कॉलेज वुमेन कॉलेज के लिए, एंड और regular student of the college of university as well as student of non college, मतलब रेगुलर हो गया, sol हो गया, उन सभी के लिए ये एप्लीकेबल होगा। तो इसके अंदर सेमेस्टर वन वालों के लिए क्या चेंजेस है, बिजनेस लॉ का पेपर चेंज हो गया, पहले किसी और दिन था और अब क्या हो गया हमारा। तो अगर मैं पहले की बात करूं तो आप सभी को तो याद ही नहीं है पहले कब था, मैंने बताया था पहले का, पक्का सही बता रहे हो डेट शीट में ना, एक मिनट रुक जाओ। पहले कब था, 27 दिसंबर। अब 27 दिसंबर का पेपर पहले था, अब उसको बदल के 3 जनवरी कर दिया गया। डेट शीट चेंज का मतलब सब चेंज नहीं हुआ, कुछ पेपर चेंज हुआ। अब बात करते हैं एफए कब था पहले, financial account, financial account second, अब उसको 9 जनवरी कर दिया गया, यानी टाइम मिल गया एक्स्ट्रा इन दोनों में। और बाकी के जो पेपर थे semester one business organisation and management पहले कब था, अब 28 को हो गया है, इसमें थोड़ा सा टाइम मिल गया है। और बाकी के जो पेपर थे ना आपके, वो ईवीएस वीवीएस जो जो फ-, अ, पेपर थे वो सेम दिन पे ही है, उसमें कोई बदलाव नहीं है। ऐसे ही हम बात करते हैं सर, ये तो आप बता रहे हो सर sol का, अब बात कर लेते हैं सर हम bcom ऑनर्स रेगुलर और bcom ऑनर्स की बात कर लेते हैं। तो अगर मैं bcom ऑनर्स एसओएल की बात करूँ तो एसओएल के अंदर सिर्फ और सिर्फ 16 दिसंबर को आया है क्या, मैनेजमेंट प्रिंसिपल एंड एप्लीकेशन। पहले भी कितने था? नहीं देखो एक बार चेक करो, पहले देखना कब दिखा रखा है मैंने। ऑनर्स वालों का भी डेट शीट बताया होगा ना इसी वीडियो में मैंने लास्ट में। बच्चे कह रहे हैं सर 16 को ही था, सोलह, 16 को ही था पहले, तो फिर इसमें पता नहीं क्यों डाला मैनेजमेंट और प्रिंसिपल इन्होंने, एसओएल वालों की गलती है फिर ये तो। और ये पेपर का डेट शीट चेंज हो गया, जो पहले कोई था उसको 6 जनवरी करा गया। तो एसओएल और सेमेस्टर 3 वाले का बिजनेस मैथ्स का पेपर एक चेंज कर दिया गया है और कुछ नहीं। सेमेस्टर 3 का तो मतलब नहीं, हम सेमेस्टर 1 की बात कर रहे हैं। ऐसे ही रेगुलर, रेगुलर वालों के अंदर 26 दिसंबर को मैनेजमेंट, I don't know पहले था ही नहीं था, और एक एफए का चेंज करके दिया इन्होंने 8 जनवरी को, ठीक है ना। तो आपको जो इसके अंदर पेपर दे रखे हैं दैट इज आपका जो अमेंडेड पेपर है सिर्फ उसके बारे में बताया है। तो डेट शीट चेंज हो गया तो आप ऐसा मेजर नहीं समझिएगा कि यार चल ठीक है टाइम बच गए। अगर मैं आपके टाइम की बात करूँ तो टाइम ज़्यादा नहीं है आपके पास। सिंपल सी बात करें, आपके पास पेपर बहुत सारा है और टाइम बहुत कम है। अगर मैं आपको, ये तो अभी आपका ब्रांच चल रहा है, अगर मैं बताऊँ टाइम का, देखो आपको पता भी नहीं चलेगा, बिल्कुल नहीं पता चलेगा। आज है हमारा 14 और एग्जाम आपका स्टार्ट कब से है? लगभग लगभग यही है मेरे ख्याल शेड्यूल है ना, 13-14 दिसंबर से। तो आपके पास नेट टू नेट 30 दिन बचे हैं। अब इस 30 दिन में बाकी सारे मैनेज करने हैं। अभी आपके 1-2 दिन मान लो फेस्टिवल में फिर निकाल दोगे आप, यानी हम, हमारे पास मान के चलो 25 दिन और सब्जेक्ट हमारे पास 7 हैं। सोच लो आप, 7 सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं सर? हमारे पास है एफए, हमारे पास है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट कह लो या बिजनेस एप्लीकेशन प्रिंसिपल मैनेजमेंट कह लो, हमारे पास लॉ है, और क्या है सर आपके पास ईवीएस है, और क्या है सर आपके पास हिंदी इंग्लिश जो भी व्हाटएवर, और क्या है सर आपके पास इकोनॉमिक्स वगैरह जो भी आ गया, तो और 7 सब्जेक्ट हैं सर। सारे सब्जेक्ट की हम बात नहीं कर सकते, मैं सिर्फ एफए की बात कर रहा हूं, कैसे मैनेज करना है आपको एफए का पेपर, ठीक है। एफए का मैनेज कैसे करना चाहिए आपको, जो फाइनेंशियल अकाउंट है आपका, ध्यान दो।
आपको टू द पॉइंट, अब वो समय आपके हाथ से बिल्कुल निकल चुका है कि आपने अब पढ़ना चालू किया और पूरी किताब अच्छे से खत्म कर लो। अगर मैं किताब की बात करूँ, दिखाओ किताब दिखाते हैं। जिन बच्चों ने बुक नहीं लिया था, देखो सबसे पहले एफए पढ़ने के लिए आपको किताब चाहिए। अब होता क्या है जनरली इस सिचुएशन में आके, मेरे पास जे आर मोंगा बुक है, किसी के पास बी के गोयल बुक होगा, दो ही बुक जनरली रिकमेंडेशन की जाती है। तो इस सिचुएशन पे आके 30 दिन में अगर बच्चा इस किताब को देखता है तो डेफिनेटली नॉट बाय। अगर मैं भी आपके जगह पे होऊँगा तो मैं बोलूँगा भाई 30 दिनों के लिए कौन खरीदेगा किताब को, अब 30 दिन बाद पेपर है। लेकिन आप इस किताब को मत देखो, आप काउंट करो क्वेश्चंस को, ठीक है। हर एक चैप्टर में एवरेजली हम मान लेते हैं कि 30 क्वेश्चन है। हर एक चैप्टर में कितने क्वेश्चन? मैक्स टू मैक्स 30, किसी में कम भी हैं और किसी में ज्यादा भी है, 30 से 25 क्वेश्चन मान लो। अब आपको सबसे पहले फिल्टर करना होगा पढ़ने से पहले कि हमारे पास चैप्टर कितने हैं, और आपको जान के हैरानी होगी बस इतने ही चैप्टर हैं। किताब की मोटाई पे जो बच्चा जाएगा वो बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा अच्छे से प्रिपरेशन। अगर मैं चैप्टर आपको गिनवाऊं और उसी के हिसाब से एफए की प्लानिंग करनी है आपको, बिल्कुल। अगर मैं चैप्टर का नाम गिनवाऊं तो सर कौन सा चैप्टर है? दैट इज फर्स्ट चैप्टर आपका करना है अपने final account. Sir final account में जितने भी व्हाटएवर क्वेश्चन थे मैं कहूँगा इसमें 30 क्वेश्चन कर लो, इनफ है। इसके बाद आपको करना है डेप्रीशिएशन, जिसको मॉडर्न नाम दे दिया गया है, नाम बदल दिया गया है पीपीई एंड इक्विपमेंट। इसमें भी कितने क्वेश्चन करने हैं सर? 30। आप सेलेक्टिव अप्रोच करो। इसके बाद आपने करना है सर इन्वेंट्री, इसमें तो 30 क्वेश्चन थे भी नहीं, इसमें थे आपके 15 क्वेश्चन, मैं मान लेता हूं, टेंटेटिव ले रहा हूं मैं, ठीक है। इसके बाद आपने करना है ब्रांच। सर ब्रांच में कितने क्वेश्चन है? इसमें भी 30 क्वेश्चन मान लो। इसके बाद आपने करना है डिपार्टमेंटल। सर इसमें कितने क्वेश्चन है डिपार्टमेंटल में? इसमें कम है, 15 के आसपास, 15 भी नहीं होंगे मेरे हिसाब से तो क्वेश्चन। इसके बाद सर सिलेबस खत्म या और कुछ भी और भी है, ऐसे खत, कैसे खत्म होगा हमारा सिलेबस? इसके बाद कुछ accounting स्टैंडर्ड्स हैं, कुछ हमारे accounting स्टैंडर्ड्स हैं।
That is accounting standard. कौन कौन से accounting स्टैंडर्ड इंपॉर्टेंट है? A S nine, A S nineteen, A S twenty six, A S four, ये चार है, जिसमें से मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारा लीज, जिसमें दो दिन लगेंगे। बाकी ए एस नाइन में एक दिन, ए एस ट्वेंटी सिक्स और फोर दोनों ही एक दिन में निपटाए जा सकते हैं, कोई ऐसा मेजर चैलेंजेस नहीं है, ठीक है। एक चैप्टर रह गया दैट इज एनपीओ। इसके अंदर ज्यादा क्वेश्चन है, मान लेते हैं इसमें भी एवरेजली तीस क्वेश्चन करते हैं। अब आपको समझना होगा कि हर चैप्टर के बीच में चॉइस भी आएंगे, बस इतने ही चैप्टर हैं एफए में और नहीं है। अगर आप अंदाजा लगाओ तो तीस, तीस साठ, तीस नब्बे, नब्बे और तीस एक सौ बीस। इसको हम थोड़ा सा भी इग्नोर करके चलते हैं फिलहाल के लिए। मैं पास होने का बता रहा हूं कि अच्छे नंबर भी आ जाएंगे और अच्छे नंबर से पास भी हो जाओगे। तो यहां पे देखें तो हमारे पास कितने हो गए, नाइनटी, एक सौ बीस क्वेश्चन। हमारे पास बचे हुए अप्रॉक्स कितने हैं, थर्टी डेज। और अगर आप थर्टी डेज में आप नाइन्टी क्वेश्चन को डिवाइड कर देते हो तो एक दिन में आपको मुश्किल से चार क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन या चार क्वेश्चन, वन ट्वेंटी डेज है ना, तो आपको मुश्किल से चार क्वेश्चंस को करना होगा। अगर आप इस तरीके से सोचते हो तो मेरे हिसाब से फिर आपको बुक मोटी नहीं लगेगी कि आपकी पूरी बुक खत्म हो जाएगी अगर आप डेली के चार क्वेश्चंस करते हो। और विदाउट बुक तो आपको फिर कुछ नहीं तरीका है। कुछ बच्चे फोटो खींच लेते हैं, कुछ बच्चे ऐसे करते हैं, तो देखो उसका फायदा नहीं है, फिर आपको ही उसको डिफिकल्टीज फेस करना पड़ेगा। प्लस इसके बाद आपको जब बुक खत्म करोगे तभी तो आप क्या करोगे सर, इसके टेन ईयर करोगे। सर पहले कौन सा चैप्टर करें, मैं नंबर वन नंबर टू बोलूं तो नंबर वन पे तो ये चैप्टर करिए, इसलिए मैं इस चैप्टर का नाम बोल रहा हूं क्योंकि आपने ग्यारहवीं क्लास में करा हुआ है। फिर नंबर दो पे आप इस चैप्टर को करिए, ये भी ग्यारहवीं क्लास में करा हुआ है। नंबर तीन पे ये चैप्टर करिए, बेहद आसान चैप्टर है, आपने देखा होगा आसान, और इसमें से दस नंबर के सवाल आ जाते हैं, ठीक है। नंबर चार पे आप इसको ब्रांच को उठाइए और नंबर पांच पे डिपार्टमेंटल, नंबर छह पे ये बस ए एस ट्वेंटी सिक्स फोर और नाइन थ्योरेटिकल चैप्टर है, प्रैक्टिकल नहीं है। ए एस बस नाइनटीन प्रैक्टिकल है हमारा, ठीक है ना। तो ये चैप्टर है हमारे। अगर आप अभी से भी अच्छे से करने लग जाओ ना तो आराम से पूरा का पूरा सिलेबस खत्म किया जा सकता है। और एग्जाम किस दिन है तो वो तो जनवरी में है सर। अगर मैं अकाउंट्स के एग्जाम की बात करूं तो पूरे पूरे आपको साठ दिन मिल जाते हैं। अगर एग्जाम की बात करूं तो लगभग लगभग पचास दिन तो मिल ही रहे हैं, क्योंकि वो जा रहा है जनवरी नाइन में।
ठीक है, एसओएल वाले का तो बहुत टाइम है। तो मैं सबसे मेन बोलूँगा कि भैया आप उस एग्जाम को डेट मत देखना कि यार ये तो जनवरी में सर तीस दिन पता नहीं कैसे कह रहे हैं। आपका जब फर्स्ट एग्जाम स्टार्ट होगा तो आप तो उस एग्जाम में पूरी तरीके से एंगेज हो जाओगे, दूसरा होगा तो आप उस एग्जाम में एंगेज हो जाओगे, आप एफए थोड़ी ना पढ़ोगे। जब एफए का नंबर आएगा तभी आप एफए पढ़ोगे, फाइनेंशियल अकाउंट। तो ये सारा सिनेरियो है। तो मैं इसलिए कहना चाहूँगा कि भाई अभी भी वक्त नहीं है ज्यादा, मतलब कि नहीं पास, अब जैसे कहो कि सर सारा हाथ से वक्त निकल गया, नहीं, एफए आप कर सकते हो। सारी के सारी क्लासेस आपको एप्लीकेशन के अंदर जो बच्चे हैं ऑलरेडी पुरानी क्लासेस रिकॉर्डेड कर रखा है। बिजनेस लॉ का पेड कोर्स पूछ रहे हैं बच्चे, बिजनेस लॉ का है लेकिन अभी हमने उसको डिसकंटिन्यू किया हुआ है। तो सर मैं जितने भी पेड कोर्स में एप्लीकेशन में बच्चे, बच्चा चाहे फाइनल अकाउंट कर सकता है, डेप्रीशिएशन कर सकता है, इन्वेंट्री कर सकता है, ब्रांच साथ के साथ अभी मैं चला ही रहा हूँ, और साथ के साथ प्री रिकॉर्डेड भी सारे क्वेश्चंस आपको लगभग लगभग मिल जाएँगे, डिपार्टमेंटल मिल जाएँगे, ए एस नाइनटीन सारे के सारे प्री रिकॉर्डेड हैं। और आपके पास अभी तो मेरे हिसाब से बहुत कम, सौ में से मैं मान के चलूं दस परसेंट ही ऐसा बच्चा होगा जो जॉब कर रहा होगा, नाइन्टी परसेंट नहीं कर रहा होगा। तो आपके पास पूरा पूरा दिन है, सारे activity, computer course, English course, ये वो जितने भी कुछ कर रहे हो आप, तीस दिन के लिए छोड़ दो एग्जाम तक, और फिर आ, आगे कंटिन्यू, कंटिन्यू कर लेना जब आपका दोबारा आएगा। तो मेरा सिंपल सा कहना है भाई अभी से लगना पड़ेगा, अगर नहीं लगोगे तो फिर आपको बहुत पछताना पड़ेगा। एफए के अंदर जब आपका बैक आ जाता है बच्चों का, तो वो सेमेस्टर तीन में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। सेमेस्टर थ्री, थ्री में पता है आपके पास क्या क्या है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट है। सेमेस्टर थ्री में आपके पास बिजनेस स्टैट्स भी है और बिजनेस मैथ्स ऑनर्स वालों के पास है। उसके बाद एक प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग है, बड़े बड़े सब्जेक्ट है। फिर सेमेस्टर चार और सेमेस्टर पांच, पांच में तो हालत खराब कर देंगे। तो जो आपका एक तीन पांच है, पांचवें सेमेस्टर में अगर एक भी पेपर में बच्चा फेल होगा तो फेल माना जाएगा, वो ऐसा रहेगा। और पांचवा सेमेस्टर इतना टफ बना दिया है ना उन्होंने, जो अब बच्चे जाएँगे पांचवें में उनको रियलाइज होगा। अब देखो जैसे कोई बच्चा एक में फेल हो जाता है तो वो कैरी कहाँ करेगा, तीन में। अब तीन के पहले ही टफ सब्जेक्ट है और एक वाला और जुड़ गया भाई एक और। अगर तीन में एक भी सब्जेक्ट में रह गया तो वो कैरी कहाँ होगा, पांच में पहले ही इतना भारी भरकम सब्जेक्ट है और पांच में और कैरी कर लिए, और पांच में तो सब में पास होना डू एंड डाई वाला सिचुएशन, अगर नहीं हुए तो एक साल खराब, ना एमबीए कर पाओगे, कुछ भी नहीं कर पाओगे फिर आप, जो भी आपने सोचा होगा। तो इस तरीके से रहेगा। जो थोड़ा सा मुझे बताना था एफए का, तो जिसने बुक नहीं खरीदी स्टिल वो बुक प्लीज ले लें, सो that आप।